हेलो दोस्तों, मैं हूँ अमृता। आपका स्वागत है Cooking with Amrita में। आज मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ पराठे की, जिसके बनाने के लिए कोई प्रिपरेशन पहले से नहीं करनी पड़ती और जब चाहें आप बनाएं। ये बिल्कुल एक हटके और यूनिक पराठा है, पापड़ पराठा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल में एक कप आटा लिया है। आपको जितने पराठे बनाने हैं उसके हिसाब से आटा ले लें। इसमें मैंने एक चम्मच देसी घी और एक चौथाई छोटी चम्मच नमक डाला है। घी और नमक ऑप्शनल है। इसको अब आटे को मैंने रोटी से थोड़ा सा टाइट आटा गूंदा है। आटे को गूंद कर मैंने डो को सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ दिया। इसे ढककर हम रख देते हैं। अब हम पापड़ सेक लेते हैं। इसके लिए मैंने उड़द दाल की पापड़ ले ली है। आप चाहें तो मूंग दाल, चना दाल, अपनी पसंद के किसी भी दाल का पापड़ ले सकते हैं। मैंने इसे गैस पे रोस्ट किया है। आप चाहें तो इसे तवे पर भी रोस्ट कर सकते हैं, माइक्रोवेव में रोस्ट कर सकते हैं या फिर आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैंने चार पापड़ लिए हैं और चारों को गैस पर सेक लिया है। यदि आप माइक्रोवेव में रोस्ट करना चाहते हैं तो चारों पापड़ को चार कोने में रखकर दो मिनट माइक्रोवेव कीजिए, आपके पापड़ रेडी हो जाएंगे। लेकिन माइक्रोवेव में पापड़ थोड़े हार्ड होते हैं और गैस पे पापड़ ज़्यादा अच्छा सिकता है, इसीलिए मैंने गैस पे सेका है। तो चारों पापड़ को हमने रोस्ट कर लिया। अब हम एक बाउल लेते हैं और बाउल में चारों पापड़ को तोड़कर डाल देते हैं और इसे हम ज़ोर ज़ोर से दबाकर बिल्कुल चर्न कर देते हैं। पापड़ को इस तरह से चर्न करें जैसे मानो अपना गुस्सा पापड़ पे निकाल रहे हो। इसे हम बिल्कुल पूरी तरह से चूड़ा बना देते हैं। यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। पापड़ को मैंने बिल्कुल चूरा बना लिया प्रेस कर कर के। अब हम इसमें मसाले मिलाते हैं ताकि हमारे पराठे बहुत ही tasty बने। तो इसके लिए मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच चाट मसाला ली है और इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर। यदि आप चाहें
एक चौथाई छोटी चम्मच फ्रेश काली मिर्च को कूट कर डाल लें।
इसमें अब मैंने आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच मिर्च पाउडर डाला है।
नमक और मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें। इसमें मैंने दो छोटे चम्मच देसी घी डाली है। घी का प्रयोग हमने इसलिए किया है क्योंकि पापड़ का चूरा ड्राई है और ये बिल्कुल थोड़े से बन जाएं, इसके लिए घी डाला है। यदि आप डीप फ्राई पापड़ यूज करते हैं तो घी डालने की ज़रूरत नहीं है। इन सभी को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यदि आप चाहें तो एक दो चम्मच धनिया पत्ती बारीक कटी हुई डाल लें। अब हमारी फिलिंग तैयार है और हमारे आटे को रखे हुए भी 10 मिनट से ज़्यादा हो गया है। इसे हम एक बार थोड़ा सा और गूँथ लेते हैं और अब हम पराठे बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए मैंने एक लोई तोड़ ली है। लोई का शेप आप अपने अनुसार लें, आपको जैसे पराठे बनाने हो, छोटे या बड़े। अब हम इसमें से लोई को शेप देकर जैसे हम बाकी पराठे फिलिंग करते हैं तो इसमें मैं शेप दे रही हूँ और इसके बाद इसमें फिलिंग डाल दूँगी। फिलिंग मैं ज़्यादा डाल रही हूँ ताकि पापड़ अच्छे से आए खाने के समय। आप अपने अनुसार फिलिंग कम ज़्यादा कर लें। और अब इसे चारों तरफ से आटे को समेटते हुए एक लोई बना लूँगी और हमारा पराठे का फिलिंग का लोई तैयार है। अब हम इसे बेल लेते हैं। बेलने के समय हमें पराठे को प्रेशर डालकर बेलना है, नहीं तो इसके बीच में जो फिलिंग पापड़ की है वो गोल गोल घूमता है, वो आपको बेलने के समय पता चलता है। तो पापड़ पराठे को हम प्रेशर डालकर बेल लेंगे, हमें जिस शेप और साइज़ का चाहिए। इधर मैंने तवा गरम होने रख दिया था और पापड़ बेल कर मैंने पापड़ को तवे पर डाल दिया है। तो अब हम इसे एक दो मिनट के बाद पलट लेते हैं और पलट कर दो तीन मिनट सेकने के बाद हम इस पे ऊपर की तरफ से घी लगा देते हैं। घी को हम अच्छी तरह से चारों तरफ लगा देंगे और इसे एक दो मिनट सेकने के बाद इसे हम फिर से पलट देते हैं और पलटने के बाद हम दूसरी तरफ भी घी को लगा देते हैं। दूसरी तरफ से घी को हम चारों तरफ अच्छी तरह लगा देते हैं और दोनों तरफ से बिल्कुल करारे होने तक हम पराठे को सेक लेंगे और हमारा एक papad parantha तैयार हो गया। इसी तरह हम दूसरा papad parantha भी बना लेंगे। तो मैं एक बार और फिर से पराठा बनाकर दिखाती हूँ। दूसरे पराठे की लोई मैं अलग तरीके से बनाती हूँ। इसके लिए मैंने एक लोई ले ली है पराठे के लिए और इसे पहले थोड़ा सा मैं बेल लेती हूँ और बेलने के बाद इस पर मैं फिलिंग डालती हूँ।
और फिलिंग डालकर बेले हुए रोटी को मैं चारों तरफ से पकड़ते हुए इसको लोई बना लेती हूँ और ये हमारा पापड़ पराठा का लोई तैयार हो गया। तो अब इसे हम जैसे पहले वाले पराठे को बेले थे उसी तरह से बेल लेंगे। तो पापड़ पराठे को हमें प्रेशर डालकर बेलना है, हल्के हाथों से नहीं बेलना है। तो प्रेशर डालकर आपको जैसी शेप चाहिए आप बेल लें। पापड़ पराठे को फिलिंग करने की ये दो मेथड मुझे पता है और यदि आप तीसरा मेथड जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में बताएं। पापड़ पराठे को मैंने तवे पे डाल दिया और इसे जैसे मैंने पहले वाले पराठे को घी लगाकर पलट पलट कर सेका था, उसी तरह से इस पराठे को भी दोनों तरफ से घी लगाकर पलट पलट कर हम करारे होने तक सेक लेंगे। हमने दूसरे पराठे को भी सेक कर तैयार कर लिया है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में शेयर करें। अभी मैं पापड़ पराठे को अंदर से दिखाती हूँ कि अंदर से कैसा लगता है। तो ये देखिए अंदर से फिलिंग किया हुआ पराठा, जो कि खाने में बहुत ही Yummy होता है।